कि सारे फंक्शन के बारे में। अब बात करते हैं टोटल फिक्स कॉस्ट के बारे में, ठीक है। तो टोटल फिक्स कॉस्ट क्लास ध्यान समझना, टोटल फिक्स कॉस्ट वो कॉस्ट होती है जो कि प्रोडक्शन पे वेरी नहीं करता, यानी कि जो फंक्शन ऑफ क्यू से वेरी नहीं करता, यानी कि प्रोडक्शन जीरो हो या ना हो प्रोडक्शन कॉस्ट उतना पड़ेगी। अगर मैं एग्जांपल के तौर पर लूँ कि मान चलो यहाँ पर प्रोडक्शन की क्वांटिटी लेते हैं, क्लास ले लेते हैं, और दूसरे कॉलम में टोटल फिक्स कॉस्ट लेते हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि हमने प्रोडक्शन जीरो रखा तब भी हमें टेन रुपीज़ मान चलो पे करना पड़ रहा है। प्रोडक्शन वन किया, टू किया, three quantity, four quantity, five quantity, तो हमारी प्रोडक्शन की कॉस्ट ऑलरेडी कांस्टेंट है, यानी कि टेन टेन ही है। इसका मतलब होता है कि टोटल कॉस्ट फिक्स है। जैसे आपने रेंट, किराए पे कोई रेंट हायर, किराए के लिए आपने मकान ले लिया, तो प्रोडक्शन उसमें हो या ना हो, फैक्ट्री सेटअप हो या ना हो, आपको पर मंथ रेंट देना पड़ेगा। तो ऐसे कॉस्ट में क्या होता है, जो टोटल फिक्स कॉस्ट होती है क्लास क्या होती है, वो क्या होती है, हमेशा हॉरिजॉन्टल होगी। टी एफ सी क्या होगी, वो हमेशा फिक्स हो जाती है एक सर्टेन क्वांटिटी, यहाँ पर दस है। आप प्रोडक्शन देखो, आप जीरो हो या प्रोडक्शन, या प्रोडक्शन चार का करें या प्रोडक्शन दस का करें, ठीक है, इससे मतलब नहीं है। टोटल कॉस्ट हमारी जो है, ठीक है, टोटल कॉस्ट हमारी क्या है, कांस्टेंट है। इस केस में total cost function in a short term situation will be कैसा होगा, हॉरिजॉन्टल होगा। ये बात समझ में आ गई, ओके। अब बात करते हैं एवरेज फिक्स कॉस्ट की। एवरेज फिक्स कॉस्ट कैसे निकालेंगे? एवरेज फिक्स कॉस्ट होता है class, average fix cost is equal to T F C upon Q, T F C upon Q. किसी चीज़ को दस से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, इन्फिनिटी आएगा। क्या आएगा, इन्फिनिटी आएगा। ओके, यहाँ दिख रहा होगा, ठीक है, हम यही बना लेते हैं, ठीक है, ओके। तो अगर क्लास ये देखें आप थोड़ी सी देर के लिए कि अगर हम इसको जीरो से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, इन्फिनिटी आएगा, ठीक है, यानी कि हमारा यहाँ से स्टार्ट होगा, ये इन्फिनिटी लाइफ हो जाएगी। चलो ठीक है, एक से करेंगे तो दस ही आएगा, दो से करेंगे आप तो पाँच आएगा। तो क्या होगा कि देखेंगे कि तीन से करेंगे तो थ्री पॉइंट थ्री आएगा, ठीक है, चार से करेंगे ऐसे घटता जाएगा। तो बेसिकली हम ये कहना चाहते हैं चार टू पॉइंट चार पाँच बीस, ठीक है, और फिर पाँच से करेंगे तो दो, तो घटता जा रहा है, लेकिन कभी जीरो नहीं होता, ये हमेशा डाउनलोड होगा। तो अगर मैं इसको ग्राफ को प्लॉट करूँ तो क्लास ऐसे बनता है, सुन लिए, एवरेज फिक्स कॉस्ट।
तो average fix cost always downward sloping, but वो कभी भी एक्सेस को टच नहीं करेगा, क्योंकि कभी भी वो जीरो नहीं हो सकता है, क्योंकि प्रोडक्शन बढ़ेगा तो कुछ ना कुछ कॉस्ट बढ़ती जाएगी, लेकिन वो टीएफसी कांस्टेंट होने की वजह से कुछ ना कुछ जो है उसको एवरेज तो निकलेगा निकलेगा। ये तो बात रही क्लास टोटल फिक्स कॉस्ट और टोटल एवरेज फिक्स कॉस्ट की। ऐसे ही क्लास हम पढ़ लेते हैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट ऐसा मान चलो क्लास, इसको लिख देते हैं टोटल वेरिएबल कॉस्ट, ठीक है, और एवरेज वेरिएबल कॉस्ट। तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट क्या होती है, ऑलवेज अपवर्ड स्लोपिंग होती है क्लास। जैसे जैसे प्रोडक्शन बढ़ाते जाते हैं, मान चलो इसका प्रोडक्शन एक क्वांटिटी के लिए जीरो है तो कोई वेरिएबल कॉस्ट नहीं है, ठीक है, क्योंकि वेरिएबल चेंज वाला कॉस्ट है। और अगर एक क्वांटिटी के लिए मान चलो दस का है, दो क्वांटिटी के लिए मान चलो अठारह का है, तीन क्वांटिटी के लिए मान के चलो आपका हो गया, अ, जितना मर्जी बढ़ाना हो पच्चीस कर दो, चौबीस कर दो, ठीक है। चार क्वांटिटी के लिए मान चलो आप तीस कर दो, तो कुछ भी आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इस केस में क्लास क्या होगा, इस केस में क्या होगा कि जो आपका जो टोटल वेरिएबल कॉस्ट बनेगा वो कहाँ बनेगा, ऐसे बनेगा। मैं इसको मिटा रहा हूँ, ठीक है, यहाँ जीरो है तो जीरो है, तो इस करके यहाँ से जाएगा, और आप ऐसे कर सकते हैं कि टोटल वेरिएबल कॉस्ट ऊपर की तरफ ऐसे जाएगा, ठीक है, ओके। तो टोटल वेरिएबल कॉस्ट ऐसे निकलेगा क्लास। लेकिन एवरेज वेरिएबल कॉस्ट कैसे निकलेगा? एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकालने का तरीका यही है कि एवरेज वेरिएबल कॉस्ट निकालने का तरीका है कि ए बी सी कैसे निकालेंगे, कैसे निकालेंगे आप, T V C upon Q. तो किसे डिवाइड करेंगे तो जीरो का जीरो रहेगा, इन्फिनिटी आएगा, ठीक है, और वन का दस ही आएगा, दो का नाइन आएगा, तीन का तीन चौबीस एट आएगा। इस तरह से आप करते जाएंगे तो देखेंगे कि डाउनवर्ड स्लोपिंग आ रहा है। तो यानी कि, यानी कि एवरेज वेरिएबल कॉस्ट क्या होता है, ये ऐसे बनता है क्लास। पहले वो क्या होता है, डाउन जाएगा, फिर एक टाइम नीचे आएगा, फिर एक टाइम के बाद ऊपर बढ़ना शुरू हो जाता है, ठीक है। तो हम ए बी सी ऐसे ही पढ़ते चले आ रहे हैं, ठीक है। एवरेज वेरिएबल कॉस्ट ऐसे होता है, डाउनवर्ड स्लोपिंग बनेगा। तो देखो आपने ए एफ सी पढ़ लिया, ए बी सी पढ़ लिया, ठीक है। आपने <clears throat> टीएफसी पढ़ लिया और टीबीसी पढ़ लिया, ठीक है, दोनों चीज़ें हैं। तो अब टीसी कैसे निकालते हैं? तो टीसी क्लास क्या होता है कि टोटल कॉस्ट जो होता है वो टोटल कॉस्ट क्या होता है, total cost is equal to होता है टीएफसी, क्या होता है, टीएफसी प्लस टीबीसी, ठीक है, टीएफसी प्लस टीबीसी। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि ये दोनों को ऐड कर देंगे तो क्या निकलेगा, टीसी निकलेगा। तो अगर हम देखें कि इन दोनों को ऐड करें, टीएफसी, टीएफसी और प्लस ये टीबीसी को ऐड करेंगे तो आपका ग्राफ ऐसे बनेगा टीसी, ठीक है। तो टोटल कॉस्ट क्या होता है, ऑलवेज इक्वल होता है टीबीसी और टीएफसी का। तो इस केस में जो टीएफसी का ग्राफ बनेगा, टीबीसी का, वो क्या होगा, अपवर्ड स्लोपिंग बनेगा। अब अगर दोनों टीबीसी यहाँ पर है, अगर <clears throat> यहाँ पर टोटल फिक्स कॉस्ट भी लिख देंगे जो कि ये 10 है, 10 थी, ठीक है, तो दोनों को जोड़ देंगे तो टीसी बनेगा। तो 10, 20, 28, तो इस तरह से आप देखेंगे तो क्या बनेगा, अपवर्ड स्लोपिंग बनेगा। क्लियर हुआ बात को? ओके, तो हमने चार चीज़ें पढ़ लिया। अब पढ़ते हैं क्लास, और याद रखना इन दोनों से टीसी से, और जब इसको टीसी डिवाइड करेंगे तो ए, ए टी सी निकलेगा, A T C average total cost. तो 10 10 20, 20 का एवरेज, ठीक है, तो 0, और इसको निकालेंगे आप, सॉरी टी एफ सी 10 है, टी बी सी तो 10 ही आएगा ये, ठीक है, टी सी 10 आएगा, दूसरे में 20 आएगा। तो इस तरह से क्या होगा कि आपका ए बी सी भी निकलेगा, ए टी सी निकलेगा। क्लियर हुआ? ओके, अब हम क्या कर रहे हैं, एक साथ कॉम्बिनेशन करके देख लेते हैं, ठीक है। टी सी समझ गए आप, टी बी सी समझ गए, ए एफ सी समझ गए, ए बी सी समझ गए, और टी बी सी भी ऐसे ही बनेगा, A B C average total cost, average total cost भी यू शेप ही बनती है, ठीक है। ओके, अब मार्जिनल कॉस्ट कैसे निकालेंगे? तो मार्जिनल कॉस्ट निकालने का फार्मूला पता है आपको कि एक एक्स्ट्रा यूनिट प्रोडक्शन करने से, एक एक्स्ट्रा यूनिट का प्रोडक्शन करने से जो टोटल कॉस्ट बढ़ रही है, जैसे देखिए हमारे पास एक एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस किया, ठीक है, तो हमारी टोटल कॉस्ट कितनी बढ़ गई, 8 की बढ़ गई। टोटल कॉस्ट कितना चेंज हुआ, 8 की। एक क्वांटिटी प्रोड्यूस करने के लिए 20 आ रहा था, क्योंकि 10 फिक्स था और 10 वेरिएबल था, 20 आ रहा था। 2 यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए टीबीसी हो गया आपका 10, 10 फिक्स था 28, तो 28 यानी कि 8 का डिफरेंस आया। ये 8 का डिफरेंस क्या है, मार्जिनल कॉस्ट है। एक एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए एक एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए, यानी कि डेल्टा क्यू एक एक्स्ट्रा यूनिट प्रोड्यूस करने के लिए टोटल कॉस्ट में कितना चेंज आया। तो करंट कॉस्ट क्या है, T C N, T C N कितना है, ये है टी सी एन मतलब जो फाइनल है, और previous year T C N minus one, okay. तो ये टोटल कॉस्ट में, तो यानी कि प्रोडक्शन में कितना चेंज आया, प्रोडक्शन में कितना चेंज आया, कॉस्ट में कितना चेंज आया, इसको देखते हैं। तो आप डेल्टा इसको लिख सकते हैं, क्यू कितना है N minus Q N minus one, ऐसे भी ले सकते हैं आप। तो इस पूरे इक्वेशन को बनाने के लिए आप सीधा लिखेंगे delta T C upon delta Q या derivation of T C upon derivation of Q लिख सकते हैं। तो इस केस में अगर इंडिविजुअली निकालेंगे आप तो मार्जिनल कॉस्ट कैसे बनेगा, यहीं बना देते हैं, दिख रहा होगा मार्जिनल कॉस्ट ऑलवेज ऐसे बनेगा, ठीक है। मार्जिनल कॉस्ट ऑलवेज क्या होगा, ऐसे बनेगा, यानी कि पहले कॉस्ट घटेगी फिर नीचे तक जाएगी, फिर इसके बाद फिर बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी।